अलो दोस्तों, आज हम जानेंगे गिर्वी रखना का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है? गिर्वी रखना का इंग्लिश मीनिंग होता है मौटगेज, प्लेज, पॉन और इम पॉन. इसे हम एक्जांपल से समझते हैं. Example, the young man told that in order to maintain friendship with a foreign woman, he had to मौटगेज his house. उदाहरन युवक ने बताया कि विदेशी महिला से दोस्ती निभाने के चक्कर में उसे अपना मकान तक गिर्वी रखना पड़ गया इसी के साथ दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही टाइम क्यों